ठीक है, तो सेल्स की बात कर रहे हैं हम इस क्वेश्चन के अंदर। सेल्स में क्या था सर? सेल्स कितने का, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, सेल कितने का था? सोलह हजार। सोलह हजार में से कहता है कि दस परसेंट तो कैश। ये अप्रैल का सेल्स लिया है मैंने, ध्यान रखिएगा, ये सेल्स हमारा कब का है सर? अप्रैल का सेल्स है ये, अप्रैल का। और एक महीने का अगर मैं आपको बता दूं ना अच्छे से तो बाकी का तो खुद ही समझ में आ जाएगा। तो अप्रैल का सेल्स सोलह, कहता है दस परसेंट कैश करो, तो दस परसेंट का हिस्सा निकाल लिया कैश। बाकी का हम एक बार टेंटेटिव ले लेते हैं। नाइन्टी परसेंट क्या है हमारा? ये क्रेडिट है। ये किस पे है सर? क्रेडिट। कहता है fifty percent off credit sales, तो बताओ यहां पे क्रेडिट सेल्स क्या है हमारा? Fifty percent off credit sales, तो बताइए क्रेडिट सेल्स क्या है? तो आप बोलेंगे सर सिंपल सी बात है, क्रेडिट सेल्स ये है, तो इसका फिफ्टी परसेंट, तो सर इसका फिफ्टी परसेंट देखा जाए तो कितना होगा? चौदह चार सौ का सेवेंटी टू हंड्रेड। बाकी बच गया कितने परसेंट? फिफ्टी परसेंट। तो ये भी कितना आ गया? सेवेंटी टू हंड्रेड। ठीक है, टर्म्स क्या यूज कर रहा है ये? टर्म्स यूज ये करता है कि बैलेंस जो fifty percent of credit side are collected next month, यानी सर अप्रैल के बाद नेक्स्ट मंथ क्या होता है? यानी सर बाकी फिफ्टी परसेंट ये पैसा मिलेगा मई में, यानी डेटर से पैसा मिलेगा हमें मई में। ठीक है, बाकी बैलेंस आपको मिलेगा फॉलोइंग मंथ। फॉलोइंग मंथ जब आ जाए ना, ये फॉलोइंग मंथ, तो ये याद रखिएगा फॉलोइंग मंथ होता है नेक्स्ट मंथ। तो मैंने बोला कि मई में फिफ्टी मिलेगा और बाकी फॉलोइंग मंथ, तो मई के बाद नेक्स्ट मंथ जोड़ना है, तो क्या हो जाएगा? जून। ये पैसा मिलेगा कब? जून में। समझ में आई बात आपको? ये पैसा कब मिलेगा? जून में। मैंने कब का कर लिया? ये सेल अप्रैल का निकाल लिया। यानी अप्रैल में अगर मैं रिसीट की बात करूं तो सर अप्रैल में कैश में यही रिसीट होगा। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए, एक महीने का सेल है और वो तीन महीने तक सर्कुलेट हो रहा है। सोचिए, अप्रैल वाला सेल का पैसा मई में भी मिल रहा है और जून में। तो ऐसे ही दिमाग लगाइए, इस मार्च वाले का भी तीन महीने सर्कुलेट हो रहा होगा और इस फेब वाले का भी कितने महीने सर्कुलेट हो रहा होगा? तीन महीने हो रहा होगा, है ना। पहले देखिए अप्रैल वाले का समझ में आया आपको? बताइए किसी को दिक्कत है अप्रैल वाले सेल्स में तो बता दीजिए फटाफट। अप्रैल वाले सेल्स में किसी को दिक्कत है तो? अप्रैल वाले में किसी को दिक्कत है?
लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आता है अंजलि। अच्छा, किसी को डाउट यहाँ तक? कोई डाउट नहीं? चलिए अब मैं अप्रैल के बाद ना ऐसे मई का भी निकाल लूँगा और ऐसे मैं जून का भी निकाल लूँगा। पहले मई की बात कर लेते हैं। ये था सर अप्रैल का, मुझे जगह ज़्यादा चाहिए तो मैं क्वेश्चन को छोटा करूँगा तो गड़बड़ हो जाएगी, ये सारा सेटिंग ख़राब हो जाएगी। मैं यहाँ छोटा छोटा कर देता हूँ, इधर करते हैं, ठीक है, इधर कर रहा हूँ। अप्रैल के बाद मई की सेल की बात कर रहा हूँ। सेल सेल निकाल ले, उसके बाद तो कहानी आसान हो जाती है। मई की सेल जो है ना हमारी, वो कितनी है सर? मई महीने की, मई मंथ का सेल सत्रह हज़ार। तो सभी पे यही कंडीशन लगेगा। सर क्या कंडीशन लगेगा? कंडीशन दैट इज के आपका टेन परसेंट क्या होगा? कैश, बाकी नाइन्टी परसेंट क्या होगा बताओ? टेन परसेंट क्या है कैश, बाकी का नाइन्टी परसेंट क्या है क्रेडिट पे, बाकी का नाइन्टी परसेंट क्रेडिट का, तो टेन परसेंट अमाउंट बता दो फटाफट, सत्रह सौ, बाकी नाइन्टी परसेंट अमाउंट क्या होगा? तीन thousand three hundred ninety percent. अब इस सेल्स को दो महीने में ले जाएंगे आगे, यानी कुछ सेल्स जाने वाला है जून में और कुछ सेल्स जाने वाला है जुलाई में। समझ रहे हो कैसे जाएगा जून और जुलाई में? यानी अगर देखें पैटर्न वाइज तो इसका फिफ्टी परसेंट जाएगा नेक्स्ट मंथ यानी जून, और इसी का फिफ्टी परसेंट चला जाएगा फॉलोइंग मंथ यानी जुलाई। तो सर इसका फिफ्टी परसेंट और इसका फिफ्टी परसेंट, ये आपने बताया सर ये आ जाएगा सात हज़ार और ये आ जाएगा सात हज़ार। कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं। हमने मई का भी निकाल लिया, जून का भी निकाल ले, जून का निकाल लेते हैं। चलिए इधर कोशिश करते हैं जून का। सर जून की सेल कितनी है बता दीजिए? अठारह हज़ार। जून की सेल कितनी है सर? अठारह हज़ार। अब अठारह हज़ार के फिर से दो पार्टीशन हो जाने हैं, एक हो जाना है टेन परसेंट और एक हो जाना है नाइन्टी परसेंट। सर टेन परसेंट का मतलब और नाइन्टी परसेंट का मतलब, सर टेन परसेंट का मतलब हो जाता है अठारह सौ और नाइन्टी परसेंट का मतलब सोलह हज़ार दो सौ। अब सर ये जो सेल्स है सोलह हज़ार दो सौ दो महीने में बटेगा, कुछ तो जाएगा जून के बाद, कब जाएगा? जुलाई में मिलेगा, और कुछ, हालांकि ये दोनों पार्ट मेरे लिए इरेलीवेंट हो गए क्योंकि ना तो हमें जुलाई का बनाना है ना अगस्त का बनाना है, फिर भी हम कर लेते हैं। बा-, आधा कितना हो जाएगा? आठ हज़ार, ठीक है, अप्रैल बन गया, मई बन गया, जून बन गया। अब मुझे फरवरी का भी देखो, अब आप हमने यहाँ से ये समझ में आती है बात कि सर अगर अप्रैल का दो महीने आगे जा रहा है तो ये जो फैब का है, फैब का दस परसेंट तो फैब में मिल गया होगा, लेकिन बैलेंस का फिफ्टी परसेंट मिला होगा मार्च में और बाकी का फिफ्टी मिला होगा, यानी अप्रैल में कुछ पैसा फैब का आएगा। हमारा कैश बजट तो रिसिप्ट बेसिस पे चलता है, तो क्या फैब का कोई पैसा अप्रैल में आएगा? तो जी हाँ आएगा, तो निकाल लेंगे। सेम ऐसे मार्च का पैसा भी कुछ अप्रैल में आएगा और कुछ मई में भी जाएगा, तो इन दोनों का भी करना जरूरी है, कितना कितना। तो इन दोनों का करने के लिए हम थोड़े से क्वेश्चन को ऊपर ले जाते हैं। क्वेश्चन नहीं दिख रहा अभी, कोई बात नहीं, थोड़ा ऊपर ले जाते हैं जगह बनाने के लिए। और इन सभी को मैं अब कर लेते हैं हम फैब का। जी सर, फैब की सेल बता दीजिए क्या है? चौदह हज़ार, चौदह हज़ार। सर फैब का सेल चौदह हज़ार रुपये है अगर, तो चौदह हज़ार को दो टुकड़ों में बांट दें, टेन परसेंट जो कि फैब के मंथ में मिल जाएगा, बाकी नाइन्टी परसेंट दो महीने तक जाएगा ये। इसको ना एक शॉर्टकट तरीके से भी मैं बता दूंगा, मैं शॉर्टकट इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि अभी फिर बोलोगे सर कैसे आया। इसका सर फिफ्टी परसेंट और इसका भी फिफ्टी परसेंट। सर इसका जो फिफ्टी परसेंट है ना, ये तो है फैब के मंथ का सेल, तो टेन परसेंट यानी फोर्टीन हंड्रेड तो फैब में हिसाब किताब बराबर। इसके बाद ये फिफ्टी परसेंट चला जाएगा मार्च में और ये फिफ्टी परसेंट चला जाएगा अप्रैल में, ठीक है, समझ रहे हो। तो सर यहाँ पे आ जाएगा, आपने बोला सर ये फिफ्टी परसेंट आएगा बारह हज़ार छः सौ, अब बारह हज़ार छः सौ का फिफ्टी परसेंट छः हज़ार तीन सौ, तो सर छः हज़ार तीन सौ और छः हज़ार तीन सौ है ना। तो थोड़ा शिफ्ट कर दें यहाँ से, मिक्स ना हो जाए। एक ये सेल हो गया, ठीक है, एक ये सेल, सबको अलग अलग कर देते हैं।
चलिए अब फेब के बाद किस पे आ जाए हम, इधर करें हम, मार्च का इधर कर सकते हैं, है ना। मार्च में कितने की सेल है सर? पंद्रह हज़ार। सर पंद्रह हज़ार रुपये का कितने परसेंट? फिर से वही कहानी आ जाएगी, दस और किसमें बटेगा नाइन्टी। ये मैं करवा इसलिए रहा हूँ सारा ताकि आपको एक बार करके दिखा दूँ एक महीने का पूरा। यानी ये आ जाएगा सर, ये तो फेब में मिल जाएगा पंद्रह सौ, बाकी जो रह गया तेरह हज़ार पाँच सौ ये दो महीने में सर्कुलेट होने वाला है। सर दो महीने कौन कौन से महीने में सर्कुलेट होने वाला है? सर दो महीने का मतलब है सर ये मार्च का सेल है तो कुछ जाएगा अप्रैल में और कुछ जाएगा मई में, ठीक है। कुछ जाने वाला है सर अप्रैल में और कुछ जाने वाला है मई में। तो अप्रैल में कितना चला जाएगा? छः हज़ार सात सौ पचास और ये भी छः हज़ार सात सौ पचास। पहले यहाँ तक सभी बच्चे बता दीजिए, किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या यहाँ तक किसी को कोई डाउट है क्या जो मैंने किया है? ये मैं थोड़ा साइज रिड्यूस कर देते हैं कि आपको क्लियर है, ठीक। यानी हमने एक तो वर्किंग नोट सेल्स वाला एडजस्टमेंट नंबर जो ये था ना सेल्स वाला, ये तो डन कर लिया, ये डन हो गया। अब अगले पे आ जाते हैं, मटेरियल दो महीने बाद में देख लेंगे, वेजेस वन बाई टू और ओवरहेड वन बाई फोर और वन बाई टू, कैश का बैलेंस हमारा इतने का है स्टार्टिंग में, other relevant information plant and machinery खरीदा, मंथली सेटलमेंट हो गया, डिविडेंड रिसीव हो गया, इसका कोई काम नहीं है, सेल्स से एडवांस रिसीव का कोई काम नहीं है, डिविडेंड ये है। अब सेल्स को देखो, मैं यहाँ पे मंथ के लिए ना आपके थोड़ा सा मैं ताकि आपको याद रहे, ये है मेरा अप्रैल, ये है मई, ये है जून।
वाइट होगा ना, ये अप्रैल, यानी जहां जहां मैं वाइट सर्कल लगाऊंगा वो सब अप्रैल का महीने का होगा, और जहां जहां मैं, अ, ग्रीन लगाने वाला हूं वो सब क्या होगा, ताकि आप इकट्ठा जोड़ पाओ, क्योंकि यहाँ पे तो कंफ्यूजन होगी कौन सा अमाउंट किधर किधर लेके जा, है ना। तो सबसे पहले वाइट वाइट वाला जो हमारा अप्रैल महीने के कलेक्शन रहेगा उसके लिए मैं कर लेता हूँ सर्कल आपके लिए क्या सर, वाइट, ठीक है। चलिए सर, ये अप्रैल का है, ये वाला क्या है, अप्रैल का है ना ये। देखिए अप्रैल में जिसका पैसा मिलेगा मैं वहां सर्कल लगा रहा हूं, जिसका पैसा ये अप्रैल में मिलेगा, और अप्रैल में ये तो मई में जाएगा, जून में जाएगा, नहीं जाएगा, जून वाला तो कोई अप्रैल का मतलब नहीं है, फेब वाला अप्रैल में, एक ये आ गया, नहीं हमें अप्रैल वाला ढूंढना है, मार्च से क्या मतलब है, हाँ मार्च में भी अप्रैल ये आ गया, दो मिल गया, अप्रैल के अंदर दो चीज़ें आएंगे, और अप्रैल कहाँ है, यहाँ भी नहीं है, और यहाँ भी अप्रैल है, ये अप्रैल। तो आप सर्कल देख लो, वाइट वाला सर्कल अप्रैल का, इन सबका जोड़ के अप्रैल के मंथ में ले लेंगे, लेकिन एक मिलेगा कैश सेल्स में और दो मिलेगा डेटर में, समझ रहे हो। तो अगर मैं यहाँ पे सेल लिखूं अप्रैल में, सर सेल्स अगर हम लिखते हैं तो अप्रैल के महीने में एक तो सेल्स में होगा कैश और दूसरा होगा डेटर से कलेक्शन, डेटर सेल्स। अप्रैल महीने का सेल्स कैश वाला सर सोलह सौ जो मिलेगा, और डेटर से कलेक्शन सर देख लेते हैं डेटर से कलेक्शन कौन सा है। सर डेटर से कलेक्शन एक तो ये तिरसठ सौ और एक सड़सठ सौ पचास, कितने होते हैं जोड़ो डेटर से कलेक्शन, हाँ हाँ दोनों जोड़ लेते हैं, तिरसठ सौ और सड़सठ सौ पचास, एक कर देता हूं मैं, तिरसठ सौ प्लस सड़सठ सौ पचास, ये सिर्फ अप्रैल का है, कितने, तेरह हजार पचास। पहले ये देखिए एक महीना समझ में आया, पैसा मिल गया। यानी अगर आपने वर्किंग नोट बना लिया तो फिर तो जोड़ जोड़ के मेन है वर्किंग नोट। किसी को डाउट यहाँ तक? बच्चों ने बता भी दिया तेरह हज़ार पचास, तेरह हज़ार पचास।
सर एग्जाम में किस टाइप का वर्किंग नोट करना, एग्जाम में आपने देखो वर्किंग नोट जो बनाया है वो मैंने आपको समझाने के लिए बताया। अब इसका देखो शॉर्टकट में बता देता हूँ कितनी जल्दी हो जाएगा। अब बच्चे कंफ्यूज हो गए सर वर्क एग्जाम में तो एक ही क्वेश्चन कर पाएंगे हम। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन ने कहा कि हमारा हंड्रेड परसेंट सेल्स होगा, हंड्रेड परसेंट का ten percent will be cash sales और ninety percent will be credit sales. Ninety percent का fifty percent that is forty five percent कहाँ जाएगा नेक्स्ट मंथ में, और बैलेंस फोर्टी फाइव कहाँ जाएगा आपका नेक्स्ट मंथ में। अब आपने एक परसेंटेज सर्टेन फाइंड कर ली। तो सर मैं क्या करता अगर मैं होता तो सर इसका पैसा मार्च में भी जाएगा अप्रैल में, अप्रैल में जाएगा, जाएगा फोर्टी फाइव, तो मैं सीधा चौदह हज़ार का फोर्टी फाइव परसेंट निकालता, निकाल के देखो, और वो चौदह हज़ार का फोर्टी फाइव परसेंट कहाँ गया, यही आता हमारा। फेब वाले का सेल्स देखना, फेब वाले का, फेब वाले का किधर गया, किधर गया, किधर गया फेब, ये, ये देखो ये तिरसठ सौ ही आएगा, फोर्टी फाइव परसेंट निकालो, ठीक है। यानी मुझे पता चल गया कि फोर्टी फाइव परसेंट उधार है, टेन तो कैश है ही। इसके बाद हमारा क्या है मार्च के मंथ का, तो मार्च वाला जो पैसा है फेब वाला कहाँ गया हमारा, कुछ मार्च में गया और कुछ अप्रैल, और मार्च वाला जाएगा यहाँ पे फोर्टी फाइव और यहाँ पे भी फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव मैं ले लूँगा। तो ये एक परसेंटेज कैलकुलेट कर लेंगे, बाकी इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं, बड़ा सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, उसकी चिंता मत करो। अब मई वाले के लिए सर्कल लगा लेते हैं सर, ठीक है ना, मई वाले के लिए सर्कल लगा लेते हैं। मई के लिए क्या रखा है हमने, ग्रीन कलर रखा है, मई के लिए रखा है हमने ग्रीन, तो इसमें से ये वाला मई में जाएगा, ये वाला जाएगा मई में, ग्रीन रखा था ना इसको, तो ये है मई, एक तो ये है मई के लिए, और सर कौन सा जाएगा मई में बताइए, एक जाएगा मार्च वाला मई में, नहीं ये तो जून और जुलाई में मई, हाँ इधर आएगा, एक ये है, और एक करंट मंथ का तो सेल खुद का मई का होगा ही, दस परसेंट आ गया मई, मई, मई कहाँ गया मई, कह रहा। अब ग्रीन वाले देख लीजिए, एक दो तीन, ये तो कैश सेल्स में चला जाएगा और वो दोनों जोड़ के चला जाएगा हमारा क्रेडिट सेल्स। कैश सेल्स में मई में कितना था सर, सत्रह सौ, चेक करिए मई में कितना है कैश सेल्स में, सत्रह सौ। बाकी आप ऐड कर लीजिए, कौन सा ग्रीन कहाँ गया, ये बहत्तर सौ ऐड करना है और सड़सठ सौ पचास, कितने आ गए, तेरह हज़ार नौ सौ पचास। अब ऐसे जून का निकाल लेते हैं। जून के लिए क्या रखा है हमने, जून के लिए रखा है। चलिए पहले वाले में यहाँ से कुछ जून का है, ये रहा है, ठीक है सर। इसके बाद आ जाइए जून वाले में कुछ है, एक ये है, और जुलाई चला गया, अगस्त चला गया, जून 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 जून, एक ये है, इसमें तो सारा हो ही गया। यानी आप देख, हाँ, तो एक तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैश वाला ले लेंगे। तो कैश वाला तो ये हो गया अठारह सौ। चलिए सर कैश सेल्स में आ गया हमारा अठारह सौ, कैश सेल्स में आ गया अठारह सौ, है ना। और उधार में कितना बताया, चौदह हज़ार आठ सौ पचास। ये लीजिए सेल्स, सबसे टफ एडजस्टमेंट इसमें सेल्स का ही था, बाकी तो सारे छोटे छोटे से हैं। तो बताइए किसी को दिक्कत, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम क्या है, किसी को प्रॉब्लम समझ में आ रहा है? यानी हमने रिसेट कर लिया। अब अगले एडजस्टमेंट में चलें, करीना ने भी दे दिया चौदह आठ सौ पचास। चलिए अगले एडजस्टमेंट में चलते हैं, आ जाइए सर। एडजस्टमेंट ये वाला डन। अब आगे कहता है क्रेडिटर मटेरियल दो महीने का उधार होगा, यानी जब हम सामान खरीदेंगे ना तो हमें दो महीने का समय मिलेगा। इसका मतलब सर फैब में जब मैं सामान खरीदूंगा तो इसका पेमेंट फैब में नहीं करूंगा, दो महीने बाद करूंगा। तो इसका पेमेंट कब आएगा, दो महीने बाद, दूसरे महीने में ना। तो फैब का पेमेंट आएगा। और सर मार्च का पेमेंट कब आएगा, जून में। और अप्रैल का पेमेंट कब जाएगा, नहीं जून में। मार्च का पेमेंट मई में। ये देखिए, यानी अगर मैं आपके सामने लिखता हूं पेमेंट में क्रेडिटर को पेमेंट, क्रेडिटर को पेमेंट, तो फैब वाला पेमेंट होगा अप्रैल में। देखिए चेक करिए, फैब वाला पेमेंट जो था वो कहाँ हो रहा है हमारा, अप्रैल में, यानी 9600 हमारा अप्रैल में जाएगा। और मार्च वाला पेमेंट जाएगा मई में, जो कि मार्च वाला पेमेंट है 9000। और सर अप्रैल वाला पेमेंट जाएगा जून में, जो कि अप्रैल का पेमेंट है 9200। पहले देख लीजिए ये, तो छियानवे सौ, नौ हजार और बानवे सौ ये क्रेडिटर को पेड है जो पेमेंट किया है। किसी को दिक्कत है तो पूछ लीजिए, है किसी को दिक्कत? मैं यहाँ बता भी देता हूँ। क्वेश्चन है क्या दो महीने का उधार देंगे, तो हमारे पास क्या है, फैब है, हमारे पास क्या है, फैब के बाद मार्च है, हमारे पास क्या है, अप्रैल है, अप्रैल के बाद क्या है? मई है, और मई के बाद यही दे रखा है हमें जानकारी। क्वेश्चन है क्या दो महीने बाद, तो अप्रैल वाला पेमेंट अप्रैल के दो महीने बाद दूसरे महीने में, तो अप्रैल के बाद क्या, फेब के बाद क्या आता है? मार्च, मार्च के बाद आता है अप्रैल। तो सर फेब वाला पेमेंट तो पहुंच जाएगा अप्रैल में, मार्च वाला पेमेंट ऐसा ही काउंट करेंगे तो कहाँ पहुंच जाएगा, और अप्रैल वाला पेमेंट कहाँ पहुंच जाएगा? जून में। जून के बाद बनाना ही नहीं है तो इसके बारे में सोचना ही नहीं है, यानी दो महीने का परचेज तो यूजलेस है क्योंकि उसके आगे हमें बनाना ही नहीं है। अप्रैल मई जून, ठीक है, क्लियर क्लियर क्लियर, ठीक है। अवंतिका आपने कहा सर दोबारा एक बार बता दीजिए, मैंने दोबारा बता दिया ये, आप देख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर और क्वेश्चन में समझ भी सकते हैं। इसके बाद wages, one fourth of the month, wages पे चले, ये मैं मिटा दूं क्या? मिटाने की जरूरत नहीं है, समझा देते हैं, समझिएगा। मैं दो महीने का डिटेल बना रहा हूँ यहाँ पे आपके लिए, फिर मैं हटा दूँ। एक महीने, सपोज करो ये मैं बना रहा हूँ अप्रैल और ये बना रहा हूँ मई। मैंने कहा आप पूरे महीने महीने मेहनत करो और हम आपको सैलरी सिर्फ देंगे वन फोर्थ। पूरे महीने मेहनत करो और सैलरी देंगे आपको वन फोर्थ। आपकी सैलरी दस हज़ार है, समझना बात, आपकी सैलरी कितनी है? आपने मेरे पास ज्वाइनिंग करा कब? अप्रैल में, और आपको हम पूरा सैलरी नहीं देने वाले, हम देंगे वन फोर्थ और बाकी का जो है ना वो देंगे हम आपको अगले महीने। समझ रहे हो बात? तो अप्रैल में जब आपने मेरे साम-, पास पूरे टाइम पे आपने अप्रैल में जब यहाँ से यहाँ तक मेरे पास जॉब किया और सैलरी कितनी फिक्स करी थी आपकी, बताइए? दस हज़ार। तो मैंने बोला वन फोर्थ देंगे यानी पच्चीस परसेंट ही सैलरी दूंगा। तो बताओ अप्रैल में आपको कितना मिलेगा? कितने? और बाकी हम देंगे अगले महीने। यहाँ की सैलरी आपकी फिक्स कर दी, मान लेते हैं पंद्रह हजार, और हर महीने पे यही कंडीशन लगाएंगे कि जिस महीने में जॉब करोगे, जिस महीने में काम करोगे उसका पच्चीस परसेंट मिल जाएगा और बाकी जो बकाया वो भी जोड़ के दे देंगे। तो आप मई के मंथ में जो काम कर रहे हो इसका भी पच्चीस परसेंट मिलेगा। पच्चीस परसेंट कितने हो जाएंगे हमारे, बताइए? सैंतीस पचास।
और इसका जो बैलेंस बच गया आपका, कितना बच गया सर बैलेंस बताइए, कितने बच गए? 75। इसका पेमेंट कब जाएगा? इसको पचहत्तर सौ रुपए, सेवेंटी फाइव हंड्रेड आपको कब मिलेंगे, मंथ बता दीजिए मुझे। मई में मिलेंगे सर, यानी मई के अंदर दो पेमेंट आने वाली है सर, एक सेवेंटी फाइव हंड्रेड आने वाली है और एक सैंतीस सौ पचास। तो मई मंथ में ये पेमेंट हो गया। यानी कहानी क्या चल रही है, अगर मैं सैलरी की बात, रिसीव की बात करूं तो वन फोर्थ इस महीने का और थ्री फोर्थ, तो थ्री फोर्थ ही बोलेंगे ना, पिछहत्तर, वन फोर्थ ही है, वन फोर्थ माइनस कर दोगे तो थ्री फोर्थ, यानी अगर ये पच्चीस परसेंट है तो पिछहत्तर परसेंट। तो सैलरी कैसे दे रहा हूं, इस महीने की कमाई का पच्चीस परसेंट और पिछले महीने की कमाई का पिछहत्तर परसेंट। कहानी यही घूम रही है, यानी इस महीने की कमाई का वन फोर्थ और पिछले महीने की कमाई का थ्री फोर्थ। समझ रहे हो बात को? तो इसी तरीके से क्वेश्चन में बोला गया है कि हम भैया वन फोर्थ देते हैं वेजेस, यानी जितना भी काम करोगे एक बटा चार ही मिलेगा आपको। वन फोर्थ का मतलब पच्चीस परसेंट। तो वेजेस पे आ जाते हैं, यानी सर आपने अगर इस महीने में कमाया होगा तो वन फोर्थ का मतलब पच्चीस परसेंट, यानी आपका तीन हजार का अगर पच्चीस परसेंट निकालते हैं हम तो सर that is सात सौ पचास रुपये इस महीने मिल गए होंगे। या मैं वेजेस का अलग से वर्किंग नोट बना देता हूं आपके लिए, वेजेस के लिए अलग से वर्किंग नोट बना देते हैं। वेजेस आपके फेब का मंथ है, फेब के बाद मार्च का मंथ है, मार्च के बाद अप्रैल का मंथ है, अप्रैल के बाद मई का मंथ है और फिर आपके पास जून का मंथ है। सर सभी महीने के वेजेस को देख लेते हैं, तीन हज़ार, तीन हज़ार, बत्तीस, छत्तीस, चार हज़ार, तीन हज़ार, तीन हज़ार, बत्तीस, छत्तीस और चार हज़ार, कुछ ऐसे दे रखा है आपको। तो बड़ी सिंपल सी बात है, वेजेस यहाँ पे होगा क्या, पच्चीस परसेंट यहाँ, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट यहाँ, यही होगा। इसके, इसमें क्या होगा, पच्चीस परसेंट यहाँ, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट इसका अगले महीने में चला जाएगा यहाँ। हम बजट कब का बना रहे हैं, अप्रैल का, यानी अप्रैल में मार्च का पिछहत्तर परसेंट वेजेस पेमेंट करना होगा, और यानी इसके अंदर पिछहत्तर परसेंट वेजेस कितना आता है निकालिए, तीन हजार का पिछहत्तर परसेंट अगेन क्या आ जाएगा, सात सौ नहीं बाईस सौ पचास, तो सर जो पिछले महीने का 2250 है एक तो यहां पे जाएगा, प्लस इस महीने का 25%, 3200 का 25% कितना होता है 800, यानी अप्रैल के मंथ में पेमेंट ये जाने वाला है। समझिए अप्रैल के मंथ में पेमेंट ये जाएगा, बाकी का जो बच गया अप्रैल मंथ का 75%, दैट इज 2400, उस 2400 का पेमेंट हम करेंगे कहां? तो मई के मंथ में पेमेंट क्या होगा सर, 2400 रुपए पुराने वाला देना पड़ेगा और इसका फिर से देना पड़ेगा कितना हमें 25%, तो 25% कितना होता है इसका नौ सौ, यानी यहां पे जो पेमेंट जाएगा ये जाएगा, कितने जाएंगे सर 2400 और प्लस में 900, दैट इज आपका हो जाएगा 3300। फिर से अगेन इसका जो बच गया बाकी कितना बच गया बताओ, 75%, वो 75% कहां पेमेंट करोगे, इसका 75% कितना होता है 2700, तो जून में पेमेंट एक 2700 जाएगा और इसका 25% जाएगा, दैट इज 1000, तो 3700 रुपए जून में पेमेंट जाएगा। तो अप्रैल में पेमेंट की बात करें तो ये पेमेंट है, मई में पेमेंट की बात करें ये पेमेंट है, जून में पेमेंट की बात करें तो ये पेमेंट है। तो सर अगर मैं वेजेस का पेमेंट की बात करूं, इसे ये वाला समझ में आ गया, इसे हटा देते हैं। तो मैं वेजेस की बात करूं तो अगर मैं देखूं अप्रैल में पेमेंट की तो 2200 और 800 कितने हो गए 3050 सर, 3050। आगे चलते हैं सर, मई में बात करूं तो 3300 रुपए की पेमेंट जाएगी सर, जून में बात करें तो 3700 रुपए की पेमेंट जाएगी। आप देख लीजिए किसी को डाउट है तो। सर जून में इकतीस सौ, इकतीस सौ कैसे आएगा जून में, नौ चार तेरह ही तो होता है, तैंतीस सौ जून में, पता नहीं जून में स्नेहा आपने 3100 कैसे बताया, दीपक आपने 3100 बताया जून में, तो 27 और 1000, 2700 पिछले का 1000, बाकी का जो 75% बचेगा वो तो होगा 3000। जून का आप गलत बता रहे हो, एक बार देख लो आप। सर कहा 75%, हाँ अच्छा 75 मंथ, यहाँ तक कोई डाउट है तो फिर अगले पॉइंट पे चले, क्लियर है यहाँ तक सर? एक पॉइंट और निपटा लिया हमने। ऐसे कहता है ओवर हेड हम 50% देंगे, तो सिंपल सी बात है 50% इस महीने का और 50% पिछले महीने का, ऐसे चलेगा ना कहानी। तो 50% इस महीने का और 50% नेक्स्ट मंथ का। तो सर अगर मैं बात करूं, यहीं पे मैं लिख देता हूं इसका वेजेस मटेरियल का, था वेजेस का यहीं ओवरहेड है ना, लास्ट है ओवरहेड का यहीं लिखता हूं। तो जो मैं अप्रैल में करूंगा ना पेमेंट, तो एक हज़ार रुपये इस महीने का प्लस फिफ्टी परसेंट पिछले महीने का, दैट इज आपका आ जाएगा 950। अप्रैल की पेमेंट है, किसी बच्चे को डाउट है तो ये अप्रैल की पेमेंट है।
पिछले महीने का 50% और इस महीने का 50%। और मई का पेमेंट कैसे होगा, पिछले महीने का 50% दैट इज 1000 और इस महीने का 50% 1100। जून के महीने का क्या होगा, पिछले महीने वाला 1100 रुपये मिलेंगे और इस महीने का 50% 1150, 1150। बताइए किसी को डाउट, बताइए किसी को डाउट है तो इसमें डाउट बताइए ताकि मैं आगे लिख सकूँ। 1950 सर किसमें लिखेंगे 1950? ओवरहेड है ना, पेमेंट जा रहा है ओवरहेड सर 1950। और बात करें हम तो 2100, 2100 और बात करते हैं 2100 के बाद ग्यारह ग्यारह बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास। बताइए पहले सर 950 कैसे आया? हिना का कहना है 950 कैसे आया, चलिए देख लेते हैं। देखिए 950 कैसे आया, 1900 का 50% क्या आएगा, 950 ही होगा ना, 9 18, हाँ इसका 50% इस महीने में पेमेंट, ठीक है। कहता है कैश बैलेंस हमारे पास स्टार्टिंग में अप्रैल में है एक्सपेक्टेड छह हजार रुपये, तो कोई बात नहीं सर, कैश बैलेंस आपके पास छह हजार है, हमने ओपनिंग बैलेंस लिख रखा है, ये तो यहाँ सीधा पुट करना है छह हजार। अब देखते हैं आगे, आगे कहता है अदर रेलिवेंट इंफॉर्मेशन आर, कुछ इंफॉर्मेशन है दीजिए। Plant and machinery install in the Feb, यानी खरीदा है और कितने का, छियानवे हजार रुपए का। तो फैब में अगर आपने प्लांट एंड मशीनरी खरीदा है तो पेमेंट भी छियानवे हजार फैब के मंथ में ही हुआ होगा, और फैब के मंथ में आपका पेमेंट हुआ है। द मंथली इंस्टॉलमेंट 2000 पेबल फ्रॉम अप्रैल ऑनवर्ड। और कहता है कि भैया हमने फैब के मंथ में तो ये खरीद लिया प्लांट छियानवे हजार रुपए का, उसके बाद हम 2000 की किस्त हर महीने देंगे अप्रैल के बाद से, तो एक किस्त हमारी जाएगी, पेमेंट करेंगे मशीनरी का, तो जब पेमेंट करेंगे तो हर महीने पेमेंट जाएगा इंस्टॉलमेंट। सर कितना इंस्टॉलमेंट, 2000 हर मंथली का है उसने, 2000, 2000। ये देखिए क्लियर है? यानी सर इस छियानवे हजार का कुछ नहीं करोगे भैया, उधार खरीदा तो पेमेंट तो गया ही नहीं ना इसका, उसका तो बदले किस्त दे रहे हैं। डिविडेंड पांच percent preference share capital paid करेंगे एक जून को, यानी जून में पेमेंट होगा। किसका? ये हमारे पास अमाउंट गिवन है दो लाख का पांच परसेंट कितना होता है? दस हजार। दस हजार जून में डिविडेंड पेमेंट करना है तो जून के मंथ में आ जाते हैं डिविडेंड पेड जून के महीने में, यानी सर इसमें तो होगा नहीं पेमेंट। ठीक है, चलिए अगले पे आ जाते हैं। एडवांस रिसीव सेल्स, हमने सेल्स किया था व्हीकल्स, उसका नौ हजार जून में एडवांस रिसीव किया था। तो भैया कुछ भी रिसीव किया, पैसा तो आया है ना, तो जून के महीने में रिसीव वाले कॉलम में आ जाएगा ये, जून के महीने में रिसीव वाले कॉलम में आ जाएगा जून में, तो एडवांस रिसीव जून में कितना आएगा? नौ हजार नहीं आएगा। चलिए इसके बाद कहता है डिविडेंड फ्रॉम इन्वेस्टमेंट अमाउंट एक हजार रुपए एक्सपेक्टेड रिसीव इन जून। अब डिविडेंड भी मिल रहा है, एक डिविडेंड पे भी किया और एक डिविडेंड मिल भी रहा है एक हजार रुपए जून के महीने में। तो अब देखो यहाँ पे क्या कहता है, एक्सपेक्टेड टू बी रिसीव किया जाएगा जून के मंथ में डिविडेंड। पहले यहां तक देखिए, कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। तो जून में हमारा एक डिविडेंड मिलेगा, तो जून के मंथ में, हालांकि देखो एक चीज यहाँ पे ये भी हो सकता है, जून के मंथ में एक्सपेक्टेड कहता है, मिला या नहीं मिला पता नहीं, और वैसे भी बजट हमारा एक्सपेक्टेड पे होता है तो जून के मंथ में रिसीव कर लेंगे। कुछ बच्चों का यहाँ पे क्या क्वेरी हो सकता है, सर क्या पता ना मिले तो आप कैश रिसीव कैसे दिखा सकते हो, इसके लिए नोट देके आप रिसीव नहीं भी दिखा सकते हो, वो आपकी मर्जी, नोट देके रेलिवेंट हो जाएगा। मैं तो डिविडेंड रिसीव कर रहा हूँ, कितने रुपए सर? एक हजार। ठीक है, अगले पॉइंट पे आ जाए। इनकम टैक्स एडवांस पेमेंट करना होता है, टू बी पेड दो हजार रुपए। कहता है इनकम टैक्स एडवांस पेड जून के महीने में दो हजार। सर जून में दो हजार इनकम टैक्स दोगे? अच्छा, तो जून के महीने में पेमेंट दिखा देते हैं। कितने रुपए? किसी को दिक्कत है क्या? बन गया कैश बजट। अब जिसको जो पॉइंट में दिक्कत है आप बता दीजिए, मैं बस टोटलिंग का काम रह गया मेरा। इसमें सबसे ज्यादा देखोगे दिमाग कहाँ पे लगा हमारा? सेल्स में। बाकी तो सब आसान, हमेशा क्वेश्चन में थोड़ा सा टफ जो पॉइंट बनाएंगे वो वो सेल्स को बनाएंगे। सर इसका टोटल कर लेंगे और इसका टोटल कर लेंगे।
इसका टोटल करने के बाद ए माइनस बी कर देंगे। पहले आपका डाउट देख लेते हैं, किसी का डाउट है? सभी बच्चों को बोल रहे हैं कोई डाउट नहीं है, क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। तो इसको टोटल करके बताइए क्या आ रहा है, टोटल बता दें। हाँ पहले का, सेकंड तो कर ही नहीं सकते। कितना? बीस हज़ार छः सौ, इसका छब्बीस है, इसका सेकंड कर ही नहीं सकते। और क्या, पहले फर्स्ट करो सर। चार हज़ार पचास बैलेंस, सोलह हज़ार छः सौ, सोलह हज़ार छः सौ, और ये आएगा सर चार हज़ार पचास। अब ये चार हज़ार पचास यहाँ जाएगा, अब ये टोटल होगा कितने? इसका सोलह सात सौ आना चाहिए, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, देख लो एक बार। इकतीस पचास, ये वेजेस कितना है? इकतीस पचास है, तीस पचास, एक बार वेजेस चेक कर लेते हैं। ये वेजेस का ही बनाया था ना, अप्रैल में कितने होंगे? तीन हज़ार का पिछहत्तर परसेंट कितना होता है? यही होता है, चेक करो। और बत्तीस सौ का पच्चीस, और बत्तीस सौ का पच्चीस, तीन हज़ार पचास। चलिए ठीक है हमारा। इसके बाद इसका टोटल क्या है बताएँ सर? सोलह चार सौ, इसका टोटल क्या आया? तो ने जवाब दे भी दिया बहुत सारा। उन्नीस का टोटल क्या आया? इसका टोटल उन्नीस सात सौ, और उन्नीस सात सौ के रिसिप्ट का उनका बता दिया बच्चों ने। इसका बताओ टोटल क्या आ रहा है? सोलह चार सौ बैलेंस।
जून का भी बता दिया बैलेंस हज़ार और ये तीन हज़ार तीन सौ। अब इसका टोटल जून वाला तो बता रखा है बच्चों ने, जून का रिसिप्ट उनतीस नौ सौ पचास, उनतीस नौ सौ पचास। इसके बाद का टोटल कितने, उनतीस एक सौ, माइनस कर लो आठ सौ, आठ सौ बैलेंस बच गया हमारा। ये था हमारा एक लास्ट क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन के बड़ा छोटा सा टॉपिक था, लेकिन एडजस्टमेंट बड़े संभाल संभाल के धीरे धीरे करना पड़ता है, जो कि हमने कर लिया। किसी का डाउट है तो बता दीजिए।